सूर्यकुमार यादव completes 100 T दो ज़ीरो आई सिक्सेस। भारतीय टीम के विस्फोटक खिलाड़ी सूर्यकुमार यादव का बल्ला आखिरकार कैरेबियाई दौरे पर बोलता हुआ दिखाई दिया। टी बीस सीरीज के तीसरे मुकाबले में सूर्या ने 44 गेंदों में 188 के स्ट्राइक रेट के साथ तिरासी रनों की शानदार मैच विनिंग पारी खेली। इसके दम पर टीम इंडिया ने मुकाबले को सात विकेट से अपने नाम करने के साथ पाँच मैचों की सीरीज को अभी भी जीवित रखा हुआ है। सूर्यकुमार यादव ने अपनी तिरासी रनों की बेहतरीन पारी के दौरान कई रिकॉर्ड्स को तोड़ने का भी काम किया। सूर्या ने इस मुकाबले में अपना अर्धशतक सिर्फ 23 गेंदों में ही पूरा कर लिया। अपनी इस पारी में स्काई ने 10 चौके लगाने के साथ चार छक्के भी लगाए। इसी के साथ सूर्यकुमार ने अंतर्राष्ट्रीय टी बीस क्रिकेट में अपने सौ छक्के भी पूरे कर लिए। भारत की तरफ से रोहित शर्मा और विराट कोहली के बाद सूर्या ऐसा करने वाले सिर्फ तीसरे खिलाड़ी हैं। अंतर्राष्ट्रीय टी बीस क्रिकेट में भारत की तरफ से अब सबसे तेज सौ छक्के पूरे करने के मामले में सूर्यकुमार यादव पहले खिलाड़ी बन गए हैं। सूर्या ने यह मुकाम अपने पचासवें मैच में हासिल किया। वहीं रोहित शर्मा ने बानवेवें जबकि कोहली ने एक सौ चौथे मैच में यह उपलब्धि हासिल की थी। इसके अलावा वर्ल्ड क्रिकेट में सौ छक्के पूरे करने के मामले में एविन लुईस के बाद सूर्यकुमार यादव दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं।